Hello and welcome to another new episode. आज का जो वीडियो है वो बहुत ही Important है क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप Mock Test के लिए अपीयर कर सकते हो। अ, ये वीडियो MCom part 2 स्टूडेंट के लिए है, MCom final year student के लिए है। आपको एग्जाम के पहले थोड़ा सा डर लग रहा होगा कि पेपर कैसा होगा, अ, MCQ फॉर्मेट में पेपर है तो बहुत सारे स्टूडेंट को मन में डाउट है कि क्वेश्चंस कैसे आने वाले हैं। सो, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक, अ, ऐसा वेबसाइट जहाँ पे आप Mock Test के लिए अपीयर कर सकते हो। 29 रुपीज़ में 50 क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, 60 मिनट का टाइम मिलेगा, मतलब एक घंटे का टाइम मिलेगा जिसमें आपको 50 क्वेश्चंस के आंसर देने हैं और एग्जैक्टली टेस्ट खत्म होने के बाद आपको रिजल्ट ऑन द स्पॉट मालूम पड़ जाएगा कि कित-, कितना में से आपने कितना स्कोर किया है। तो ये बहुत ज़रूरी है, जिन बच्चों को डर लग रहा है ये देने के बाद आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। तो अभी Direct and indirect tax का मैंने, अ, MCQ डाल दिया है वेबसाइट पे। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है, जैसे आप उस पर क्लिक करोगे आप उस वेब, इस वेबसाइट पर आ जाओगे। अब इस वेबसाइट का आपको फर्स्ट पेज आपको दिख रहा होगा, कुछ इस तरीके का है। अब स्टार्टिंग में आपको दिखेगा Direct and indirect tax MCQ for MCom 2, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे आप रीडायरेक्ट हो जाओगे कोर्स वाले पेज पे। तो देखिए कोर्स वाला पेज कुछ इस तरीके का है, Direct and indirect tax GST, MCom part 2 MCQ। अब ये यहाँ पे जो क्लिक हो रहा है ये आपको स्टार्टिंग में क्लिक नहीं होगा क्योंकि आपको इसके लिए पे करना है। तो आप पे कैसे करोगे, अभी नीचे आपको दिखेगा ऐड टू कार्ट बोल के, तो आपको ऐड टू कार्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप ऐड टू कार्ट पे क्लिक करोगे आपको लॉगिन के लिए पूछेगा। अब आपके पास ऑलरेडी, अ, इसका कोई, अ, अकाउंट तो है नहीं, तो आपको क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करोगे आपके सामने एक स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का साइट खुल जाएगा। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का साइट जैसे ही ओपन होगा आपको first name, last name, user name, email, password और पासवर्ड कंफर्मेशन करने के बाद रजिस्टर पे क्लिक करना है। जैसे आप रजिस्टर पे क्लिक करोगे तो आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे जो है अपना डेटा भर दिया है, first name, last name, user name, email, password, और फिर मैं रजिस्टर पे क्लिक कर रहा हूँ। अब जैसे ही मैं रजिस्टर पे क्लिक करूँगा मैं पहुँच जाऊँगा यहाँ पर। अब यहाँ पर मुझे ऐड टू कार्ट करना है। अब जैसे ही मैं ऐड टू कार्ट करूँगा मेरा ये कोर्स पेमेंट पेज पे आ जाएगा। अब पेमेंट में आपको दिख रहा होगा प्राइस 25 है, क्वांटिटी 1 है, तो टोटल आपको 25 रुपीज़ हो रहा है। तो आप प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करोगे। आप जैसे ही प्रोसीड टू चेकआउट पे क्लिक करोगे आप रीडायरेक्ट हो जाओगे दूसरे पेज पे। Thank you for choosing our product. आपको यहाँ पे डिटेल भरना है। अब देखिए यहाँ पे ऑलरेडी भर के आ रहे हैं, आपको भरना पड़ेगा ये डिटेल।
और फिर यहाँ पे प्लेस ऑर्डर पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन पूछेगा कि आपको कैसे पे करना है। तो यहाँ पे फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, भीम यूपीआई आईडी से आप पेमेंट कर सकते हो। Twenty nine point forty three rupees लगेगा। Credit card, debit card, net banking, wallet, आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो। आप जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा आपका, उसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। तो जैसे ही आपका सक्सेसफुल पेमेंट हो जाएगा तो ऐसा कुछ लिख कर आएगा आपको, thanks for buying the course, enjoy your course. तो नीचे ग्रीन बटन दिख रहा है आपको, स्टार्ट कोर्स नाउ। जैसे आप इस ग्रीन बटन पे क्लिक करोगे आपका कोर्स जो है, कोर्स का पेज ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे नीचे देख पाओगे कि choose the correct alternate from the following activate हो गया है, उस पर क्लिक करोगे आपका MCQ एग्जाम जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब जैसे आपको आपको दिख रहा है टाइम सिक्सटी मिनट है, फिफ्टी क्वेश्चन है, एक ही बार आप अटेम्प्ट कर सकते हो। अब देखो टाइम रिमेनिंग यहाँ पे एक्सपायर्ड दिख रहा है। जब आप इसको स्टार्ट करोगे तो वहाँ पे टाइम रहेगा, आपका टाइम एक बार स्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते हो। आपको सारा पेपर सॉल्व करना है। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा, अभी मैंने यहाँ पे आ, कुछ भी सबमिट नहीं किया, इसके लिए मेरे को ऐसा रिजल्ट दिख रहा है। आपको सबमिट करने के बाद पूरा रिजल्ट ऐसा दिख जाएगा कि आपने कितना मार्क्स स्कोर किया है, आउट ऑफ फिफ्टी आपके कितने आंसर्स राइट आए, कितने आंसर रॉन्ग आए हैं। तो ये इसके लिए है कि आपके अंदर एग्जाम के पहले एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। तो मैं चाहता हूँ कि आप सब ज़रूर इस कोर्स को ट्राई करो। ज़्यादा कॉस्ट नहीं है इसका, ओनली twenty nine point forty three पैसे, twenty nine rupees and forty three पैसे का ये कोर्स है। तो आप पे करके इसको यूज़ कर सकते हो, कोई भी मीडियम यूज़ कर सकते हो पे करने के लिए। Okay, that's it for today. अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है इस साइट को यूज़ करने के लिए तो कमेंट सेक्शन पे आप मुझसे पूछ सकते हो। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी है वीडियो के नीचे, तो वहाँ पे मेरे साथ कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। ठीक है, वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुँचाओ। जितने भी एम कॉम के स्टूडेंट्स हैं उन सबको ये वीडियो शेयर कर दो। थैंक यू, मिलेंगे अगले एपिसोड में।